नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम लोग एक ऐसी motivational story के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे जो कि अपने आप में ही काफ़ी अच्छी है। मुझसे किसी ने पूछा था कि motivational story क्यों पढ़ना चाहिए, क्यों उसको सुनना चाहिए, उससे क्या फ़ायदे होते हैं। तो मैंने उसका जवाब दिया, motivational story पढ़ने से हमें दूसरों की गलतियों का पता चलता है, दूसरों की वो प्रॉब्लम्स के बारे में पता चलती है जो आज के डेट में हम लोग प्रॉब्लम फेस कर रहे होते हैं, ताकि कल के डेट में ना ही वो गलती हमसे हो, ना ही हम वो प्रॉब्लम्स को फेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा हम उस प्रॉब्लम से दूर रहें जो एक हमें सक्सेसफुल बनने से रोकती है। आज मैं आपको एक वैसी ही कहानी के बारे में बताने जा रही हूँ, हार गया लेकिन खुद से जीत गया। दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस motivational story में। आज मैं आपको एक ऐसी motivational story बताऊंगी जिसे पढ़ने के बाद आपकी ऊर्जा पहले से ऐसी नहीं रहेगी। तो चलिए बिना समय गवाए इस motivational story को शुरू करते हैं। हरीश नाम का एक लड़का था, उसको दौड़ने का बहुत शौक था। वह कई मैराथन में हिस्सा ले चुका था, परंतु वह किसी भी रेस को पूरा नहीं करता था। एक दिन उसने ठान लिया कि चाहे कुछ भी हो जाए वह रेस पूरी ज़रूर करेगा। अब रेस शुरू हुई, हरीश ने दौड़ना शुरू किया। सारे धावक आगे निकल रहे थे, मगर अब हरीश थक गया था, वह रुक गया। फिर उसने खुद से बोला, अगर मैं दौड़ नहीं सकता तो कम से कम चल तो सकता हूँ। उसने ऐसा किया और वह धीरे धीरे चलने लगा, मगर वह आगे ज़रूर बढ़ रहा था। अब वह बहुत ज़्यादा थक गया और नीचे गिर पड़ा। उसने खुद को बोला कि वह कैसे भी करके आज दौड़ को पूरी ज़रूर करेगा। वह जिद करके वापस उठा, लड़खड़ाते हुए आगे बढ़ने लगा और अतः वह रेस पूरी कर गया। माना कि वह रेस हार चुका था, लेकिन आज उसका विश्वास चरम पर था, क्योंकि आज से पहले रेस को कभी भी पूरा नहीं कर पाया था। वह ज़मीन पर पड़ा हुआ क्योंकि उसके पैरों की मांसपेशियां में बहुत खिंचाव हो चुकी थी, लेकिन आज वह बहुत खुश था क्योंकि आज वह हार करके भी जीता था। Motivational story जो होती है वो कुछ इसी प्रकार की हो होती है। दोस्तों, हम भी तो इस तरह की गलती करते हैं हमारी लाइफ में। कई कभी भी अगर कोई परेशानी आती है तो उस काम को नहीं और नहीं करते और उसे छोड़ देते हैं। अगर आप एक स्टूडेंट हैं और रोज़ दस घंटे आप स्टडी करते हैं और किसी दिन कोई परेशानी की वजह से आप पढ़ाई नहीं करते, मगर आपको भले ही पाँच घंटे समय निकाल करके ज़रूर पढ़ना चाहिए। हरीश की कहानी से हमें यही सीखने को मिलता है कि अगर हम लगातार आगे बढ़ते रहे तो एक दिन हम हार करके भी जीत जाएंगे। छोटे छोटे कदम बढ़ाते जाओ और आगे बढ़ते जाओ, यही सफलता का नियम है। अगर आपको भी ये motivational story अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.